हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? बढ़िया एकदम। ओके, सो स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। और मैं अपना नाम बताना भूल गया। ओके, सो मेरा नाम तो पता ही है, जैसे संजीव पांडे। चलो, तो हम लोग ने स्टार्ट किया था Superposition of Wave, जो कि तुमको पता है। Superposition of Wave में हम लोग ने बेसिक चीजें देख ली थी, हम लोग ने प्रोग्रेसिव वेव देख लिया था, प्रोग्रेसिव वेव का कैरेक्टरिस्टिक्स देख लिया था, यस और नो, वो सारी कहानी हम लोग ने ऑलरेडी लेक्चर नंबर वन में खत्म कर दिया है। आज की कहानी जो बनने वाली है ना, वो स्टेशनरी वेव की बनने वाली है, जो कि थोड़ी अलग प्रकार की वेव है। ओके, देखो, मान लो स्टेशनरी वेव की कहानी कैसे आती है वो देखो। मान लो कि दो वेव है और दोनों वेव जब कभी भी अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैवल करना चालू हो जाए। ओके, कंडीशन क्या है देखो, ध्यान से कंडीशन समझने की कोशिश करो कि भाई दोनों वेव क्या हो, अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैवल करना चालू हो जाए विथ सेम एम्पलीट्यूड। तो कहानी कैसे बनेगी? कहानी ऐसी बनेगी कि भाई एक वेव ऐसा चल रहा है और एक वेव ऐसा चल रहा है, तो ये जो लूप फॉर्म हो रहा है, this loop will look like a stationary. देखो वो रुका हुआ वेव नहीं है, वो रुका हुआ वेव नहीं है। कहानी समझो, वो क्या है कि भाई यहां पे जब ऊपर जा रहा है, ये वाला, ये वाला जो कर्व है, ये वाला जो ट्रफ है, जब ऊपर जा रहा है तो एट द सेम टाइम ये नीचे आ जा रहा है, तो हमको ऐसा लगेगा कि भाई वो रुका हुआ है, but that is not stationary, that is not stationary, वो रुका हुआ नहीं है। बात सुना रहे नहीं सुना रहा है? इसी की कहानी को बोलते हैं स्टेशनरी वेव, इसी की कहानी को बोलते हैं स्टेशनरी वेव। अगर हम लोग प्रोग्रेसिव वेव से और स्टेशनरी वेव से अगर हम लोग कंपेयर करना चाहें तो यहां पे जो पार्टिकल का एम्पलीट्यूड होता है ना, वो सेम नहीं होता, जैसे प्रोग्रेसिव वेव में सेम एम्पलीट्यूड होता था। ओके, यहां पे अगर हम लोग देखने जाए तो भाई पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो होती है। ओके, अगर हम लोग यहां पे देखने जाए, यहां पे क्या होता है, एनर्जी ट्रांसफर नहीं होता। ओके, हम लोग ने इसके पहले देखा कि भाई प्रोग्रेसिव वेव में एनर्जी ट्रांसफर होता है, इसमें एनर्जी ट्रांसफर नहीं होता। ओके, यहां पे अगर हम लोग देखने जाएं तो एम्पलीट्यूड जीरो भी होता है, जैसे this is this is called as node. तो नोड में क्या ही होता है, नोड पे अगर तुम लोग एम्पलीट्यूड देखने जाओगे तो एम्पलीट्यूड जीरो होता है। ओके, ए इक्वल्स टू क्या होता है, जीरो होता है। इसको बोलते हैं एंटी नोड। एंटी नोड की कहानी क्या बनती है भाई, जहां पे एम्पलीट्यूड मैक्सिमम होता है, which is nothing but A, yes और नो। ओके, तो कैसे फॉर्म होगा, एनालिटिकल मेथड क्या है इसका, कैसे दो इक्वेशन हम लोग कंसीडर करके स्टेशनरी वेव को फॉर्म कर सकते हैं। Okay, which is very important derivation, so वो हम लोग उस पर डिस्कस करेंगे। ओके, आज हम लोग उस पर बात करने वाले हैं। So let us start the topic. Book और पेन उठा लो फटाफट, मस्त तरीके से डेरिवेशन करने वाले। ओके, सो मान लो कि मेरे पास दो इक्वेशन है, one equation is nothing but y one is equals to A sine two pi in bracket, ये पाई, हाँ, n t minus x by lambda, बराबर। ओके, और एक अपोजिट डायरेक्शन में है, कहानी यही बैठेगी, एक अपोजिट डायरेक्शन में। अब अपोजिट डायरेक्शन में है तो क्या ही मिलेगा, y two is equals to A.
Sine two pi n t minus के जगह आ जाएगा प्लस एक्स बाय लैम्बडा, हाँ या ना? ओके, अब ध्यान से समझने की कोशिश करो, दोनों का एम्पलीट्यूड हम लोग सेम लेंगे। ओके, यहां पे एक कंसीडर रखना कि दोनों का जो एम्पलीट्यूड होगा that will be same, same to same amplitude. Okay, तो कहानी कैसे बनेगी देखो जरा। तो दोनों को कंबाइन करना है, कंबाइन करना है मतलब दोनों का वेक्टर सम लेना है, वेक्टर सम लेना है तो क्या ही मिलेगा, the resultant wave will be, क्या ही हो जाएगा, द रिजल्टेंट वेव क्या ही बनेगा, resultant wave that is y is equals to y1 plus y2, yes और no, y is equals to y1 plus y2। अब दोनों को ऐड करना है, तो दोनों को ऐड करने के लिए देखो यहां पे a और a कॉमन है, उसको बाहर ले लो, है ना। अंदर क्या ही मिलेगा, अंदर तुमको मिलेगा साइन, क्या हो जाएगा, that is 2 pi in bracket n t minus x by lambda, है ना, प्लस क्या ही हो जाएगा sine 2 pi bracket n t plus x by lambda, एक प्लस रहेगा एक माइनस, क्योंकि एक पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है एक नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है, ना, ब्रैकेट क्लोज। कहानी खत्म नहीं, अभी नहीं खत्म हुई है, तो थोड़ा सा पीछे चिपका दो। ओके, मैं चिपक जाऊंगा, मैं मैं गायब हो जाऊंगा, टेंशन मत लेना, मैं हूं इधर ही, लिख रहा हूं खाली। ओके, अब सिंपली यहां पे हम लोग यूज करेंगे formula sine D plus sine D का, sine C plus sine D का फॉर्मूला। अगर नहीं आता तो मैं बता देता हूं फॉर्मूला, पता होना चाहिए formula, sine C plus sine D, ये इस्तेमाल होता है कैसे, that is two sine C plus D by two into cos C minus D by two, this is the formula. Okay, वो इनटू में है, ये जो चीज है ना, ये पूरा का पूरा कहां पे इनटू में है। बात समझ आ रही है? थोड़ा सा इधर कर देता हूं, समझो बात को। और यही फॉर्मूला यहां पे इस्तेमाल करना है। तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा हो जाएगा सी, और ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा डी। तो अप्लाई करो फॉर्मूला, क्या ही हो जाएगा देखो जरा, टू ए, ए तो यहां पे ऑलरेडी है और टू मेरा फॉर्मूले का है, साइन पूरा का पूरा सी है, ये पूरा का पूरा सी है, देखो दोनों में दो पाई टू पाई कॉमन है, टू पाई बाहर आ गया, sine C plus sine D, तो पहले ऐड करेंगे तो N T minus x by lambda, हाँ या ना, plus N T plus x by lambda बराबर होल डिवाइड बाय टू। देखो C plus D plus D, sorry C plus D divide by two है बराबर। अब वहां पे डी प्लस सी लिखा है या सी प्लस डी लिखा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, एडिशन है ये दोनों, कहानी सेम बैठेगी। इनटू कॉस, कॉस के साथ कहानी थोड़ा ध्यान देना क्योंकि कॉस में माइनस है तो सी माइनस डी होना चाहिए, तो सी तो अगेन टू पाई तो पहले बाहर आ जाएगा, टू पाई का टेंशन ही नहीं, टू पाई का मगजमारी खत्म, टू पाई बाहर ले लो। अब ब्रैकेट के अंदर क्या बैठेगा देखो जरा, N T minus x by lambda, तो N T minus x by lambda है ना, माइनस, अब ये माइनस होगा तो minus N T minus x by lambda, bracket open होगा, हाँ या ना, बराबर। अब देखो जरा ये एक्स बाय लैम्बडा, ये x by lambda plus x by lambda cancel, N T minus N T cancel, और यहां पे डिनोमिनेटर में बाय टू है, हाँ यहां ध्यान देना क्या है, बाय टू है, बराबर। क्लियर बात समझ में आ रही है सबको, चीजें समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? देखो जरा क्या बचेगा, टू ए साइन, साइन बच रहा है, ओके। देखो N T plus N T that become two N T, so that become two pi in bracket two N T whole divide by two, तो टू से टू भी मर गया है ना। कॉस यहां पे देखो तो two pi minus x by lambda minus x by lambda minus two x by lambda by two, two से टू मर गया। और कॉस माइनस थीटा क्या ही होता है, कॉस थीटा होता है, हम लोग ने पढ़ा है मैथ्स में, कॉस माइनस थीटा बराबर होता है कॉस थीटा, हाँ या ना। तो कहानी तो वही बैठेगी, यस और नो, तो इसके लिए टेंशन लेने की बात नहीं है। तो यहां पे क्या हो जाएगा देखो जरा, टू से टू कट गया, क्या बचेगा, that is two A sine, यहां पे क्या आ जाएगा देखो two pi N T, two pi N T, यहां पे क्या बचेगा cos two pi x by lambda, तो two pi x by lambda, हाँ है ना, बात समझ में आएगी नहीं समझ में आएगी पक्का, two x by lambda, yes और no, okay, this is the equation. अब क्या करेंगे, यहां पर रिजल्टेंट इक्वेशन कंसीडर करना है, मतलब रिजल्टेंट ये आएगा, एम्पलीट्यूड आएगा, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या ही लेंगे, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड लेंगे तुम्हारा, where resultant amplitude can be consider as that is capital A लिख देते हैं, तुम्हारे बुक में कैपिटल ए गिवन है, जरूरी नहीं है ऐसा कुछ, लेकिन लिख देते हैं, ओके। सो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या ही हो जाएगा, that is two A cos that is two pi x by lambda, two pi x by lambda, ये मेरा रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हो गया। तो मेरे को इक्वेशन क्या मिलेगा देखो जरा, इक्वेशन मिलेगा y is equals to, ये जो टू ए दिख रहा था, ये जो कॉस दिख रहा था, इसके जगह अपन ने क्या पुट कर दिया, अपन ने इसके जगह पुट कर दिया है ए, और ब्रैकेट में क्या बच रहा है, ब्रैकेट में बच रहा है साइन टू पाई एन टी, हाँ या ना, ये बच रहा है। और what is two pi N T अगर हम लोग देखने जाए तो टू पाई एन तो ओमेगा होता है ना, एंगुलर फ्रीक्वेंसी होती है, तो y is equals to A sine omega t, nothing but equation of SHM. मतलब भाई ये जो स्टेशनरी वेव की कहानी है, ये इक्वेशन फॉर्म करेगा किसका, एसएचएम का, नथिंग एल्स। मतलब सारा एसएचएम का कहानी यहां पे इस्तेमाल कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, सारा का सारा एसएचएम का कहानी यहां पे इस्तेमाल कर सकते हो। सिंपल बात समझ में आया, दो वेव कंसीडर किया भाई, दोनों वेव अपोजिट हैं, ये वाला है पॉजिटिव एक्स एक्सिस के लिए, यस और नो, तो this is for positive x axis, this is for negative x axis, बराबर। दोनों वेव को ऐड किया, sine C plus sine D का फॉर्मूला लगाया, चीजें कट की, सिंप्लीफाई की, you will get this answer. This is nothing but a equation of SHM. मतलब सारे के सारा इक्वेशन ऑफ एसएचएम की कहानी यहां पे लगा सकते हो। ये स्टेशनरी वेव है, यस और नो? ओके, बात समझ में आएगी नहीं समझ में आया सबको, एवरीवन? ओके, अब यहां पे नोड और एंटी नोड की कहानी देखो, वो समझ में आएगा। ये चीजें याद रखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये दिमाग में बैठा के रख दो। ये A is equals to two A cos two pi x by lambda. अब कहां पे बनेगा इसका पोजीशन, कहां पे बनेगा भाई, कहां पे एंटी नोड बनेगा, कहां पे नोड बनेगा, वो कहानी यहां से मिलेगी मेरे को, वो कहानी मेरे को यहां से मिलने वाली है। बात समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है एवरीवन? चलो कैसे मिलेगी जरा देखते हो तो। तो for minimum displacement, for minimum displacement, minimum displacement का मतलब हम लोग क्या ही निकाल रहे हैं, नोड निकाल रहे हैं कि एंटी नोड निकाल रहे हैं? नोड निकाल रहे हैं सर। नोड पे मिनिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, एंटी नोड पे तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, हाँ या ना? तो मेरा जो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड है वो इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, जीरो। भाई resultant amplitude equals to zero ही बनने वाला है, हाँ या ना? तो what is a, ए की कहानी देखो, ए ऑलरेडी हम लोग ने निकाला है, that is two A cos two pi x by lambda. तो यहां पे क्या ही आएगा, that is two A cos two pi x by lambda, हाँ या ना, इक्वल्स टू जीरो। ये टू ए उधर जाके डिवाइड में जीरो हो जाएगा, क्या ही मिलेगा, cos two pi x by lambda equals to zero, हाँ या ना। कॉस उधर जाएगा, कॉस इनवर्स ऑफ जीरो, और कॉस इनवर्स जीरो किस पे किस पे आता है जरा बताओ तो, कॉस जीरो कौन कौन से वैल्यू पे आता है जरा बताओ तो भाई। कॉस जीरो कहां पे आता है, पाई बाय टू पे आता है मेरे ख्याल से, यस और no. Three pi by two पे आता है, यस और no. Five by pi five pi by two पे आता है, यस और नो। मतलब यहां पे मैं लिख सकता हूं pi by two, three pi by two, five pi by two, हाँ या ना। ऐसी कहानी चलती जाएगी आगे, यस और नो। ओके, और यहां पे क्या बचेगा, two pi x by lambda. अब अगर इसको मैं जनरल फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहूं, जनरल फॉर्म में, तो जनरल फॉर्म में क्या ही बन जाएगा देखो जरा, टू पी। ओके, एन नहीं यूज करेंगे यहां पे, क्यों एन यूज नहीं करते, कारण यह है कि एन हम लोग यहां पे यूज करते हैं to represent the frequency. Okay, तो हम लोग यहां पे एन यूज नहीं करेंगे, हम लोग यहां पे कांस्टेंट टर्म यूज करेंगे पी। तो यहां पे क्या बनेगा देखो जरा, two P plus one pi by two, हाँ ना। ओके, अब पी का वैल्यू ले लो, पी का वैल्यू ले लो जीरो, भाई पी का वैल्यू जीरो ले लोगे क्या ही मिलेगा, पाई बाय टू। ओके, पी का वैल्यू ले लो वन, ओके पी का वैल्यू वन ले लोगे क्या ही बचेगा देखो जरा, one into two that is two, two plus one three by two. P का वैल्यू ले लो टू, टू ले लोगे तो क्या बचेगा देखो जरा, two, two into two four plus one five by two. तो यही इसका ही जनरल फॉर्म आ गया है सोनो, where where P बराबर हो जाएगा जीरो कॉमा एक कॉमा दो कॉमा तीन अप टू इंफिनिटी तक, हाँ या ना। और यहां पे क्या ही हो जाएगा, यहां पे हो जाएगा two pi x by lambda, pi से पाई मर गया, हाँ या ना। यहां से x क्या मिलेगा, इधर भेज दो, क्या मिलेगा देखो जरा, x इक्वल्स टू ये लैम्बडा इधर चला आएगा, हाँ या ना, तो that is two p plus one into lambda, two divide में आ जाएगा, that is pi by four. अब resubstitute the value of p, क्या मिलेगा, पहला वैल्यू पुट करोगे जीरो तो क्या मिलेगा, दैट इज जीरो पुट करोगे यहां पे जीरो हो जाएगा लैम्बडा बाय फोर, हाँ या ना। नेक्स्ट वन पुट करो, देखो जरा यहां पे वन पुट करोगे टू, थ्री लैम्बडा बाय फोर, हाँ या ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम लोग देखने जाए तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, अगर टू पुट करोगे तो फाइव लैम्बडा बाय फोर, हाँ या ना। मतलब this is nothing but a position of क्या, नोड। भाई ये नोड की पोजीशन है, क्या है ये, नोड की पोजीशन है। बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रहा है? ओके, अब अगर दो नोड के बीच में डिफरेंस देखें तो इन दोनों को माइनस करके देखो क्या आ रहा है। भाई अगर इन दोनों को मैं माइनस करूं, इन दोनों को माइनस करूं तो इन दोनों को माइनस करके क्या ही आ रहा है, इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। इन दोनों को माइनस करोगे तो आंसर आएगा तुम्हारा लैम्बडा बाय टू, है ना। देखो three lambda minus four, two lambda divide by four है तो टू से two cancel, that is lambda by two. मतलब दो आ, नोड के बीच में जो डिफरेंस होगा that will be that will be a lambda by two, that will be a lambda by two, हाँ या ना, that is a property. Okay, धीरे धीरे मैं प्रॉपर्टी भी बताते जा रहा हूं एक साथ। ये कहानी किसकी थी, ये नोड की कहानी थी। ओके, अब यही कहानी, ऐसी सेम कहानी हम लोग एंटी नोड के लिए भी देखेंगे। ओके, यही सेम कहानी हम लोग एंटी नोड के लिए भी देखने वाले हैं। ओके, तो इसको थोड़ा सा साइड हटका देता हूं, यहाँ पे धीरे धीरे थोड़ा सा अरेंज कर दे रहा हूं, ये इधर एडजस्ट कर देता हूं, बस बहुत बढ़िया। ओके, अब यही, यही सेम, यही सेम कहानी समझने की कोशिश करो, इसको कंपेयर करके समझने की कोशिश करो कि भाई फॉर मैक्सिमम कहानी कैसे बनती है। फॉर मैक्सिमम, फॉर मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम बोल रहा हूं, मतलब क्या ही बनेगा, एम्पलीट्यूड अगर मैक्सिमम है तो क्या ही बनेगा, that is called anti node. Yes और नो, एंटी नोड। कहानी समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही? ओके, एंटी नोड की कहानी हमको देखना है। अब एंटी नोड की कहानी कैसे बनने वाली है जरा देखो तो ध्यान से भाई। रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हो जाएगा plus minus two A. Okay, y plus minus two A, ध्यान से समझो जरा। अगर मान लो कि यहां पे मैंने एक वेव बनाया है, यहां पे अगर वेव है, कुछ ऐसा वेव है मान लो, तो देखो ए यहां पे, ए यहां पे, that is two A. Okay, A plus A क्या ही होगा, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट टू ए होगा, यस और नो, और दोनों डायरेक्शन में होगा, that's a plus minus. But what is resultant, हम लोग ने ऑलरेडी देखा है रिजल्टेंट क्या है, that is two a cos two pi x by lambda है ना, which is equals to plus minus two a, two a two a cancel, क्या बचेगा यहां पे, यहां पे बचेगा प्लस माइनस वन, यहां पे बचेगा cos two pi x by lambda, है ना। अब कॉस को उधर भेज दोगे तो cos inverse plus minus one, और प्लस माइनस वन आता कहां पे, देखो जरा, कॉस जीरो पे आता है, यस और नो, पाई पे आता है, यस और नो, ओके। ऐसी कहानी बढ़ती है ना भाई, zero pi again two pi three pi, yes और no, dot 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 dot. तो यहां पे क्या ही मिलेगा, two pi x by lambda. अब पाई से पाई कट जाएगा, यस और नो। इसको जनरल फॉर्म में लिखने चाहो तो जनरल फॉर्म में क्या ही आ जाएगा, पी पाई। भाई जनरल फॉर्म में क्या ही बनेगा, पी पाई बनेगा ना, यस और no. Where p is nothing but, where p is nothing but, where p क्या ही होगा, जीरो होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, डॉट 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 डॉट, हाँ या ना। देखो पाई से पाई मर गया, तुमको एक्स निकालना है उधर भेज दो, तो p lambda divide by two हो जाएगा, ये तुम्हारा एक्स हो गया, यस और नो, मतलब एक्स डिस्प्लेसमेंट हो गया। अब यहां पे वापस रिसब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ, तो क्या ही मिलेगा, एक्स जीरो मिलेगा, फिर लैम्बडा बाय टू मिलेगा, यस और नो, थ्री पुट वापस पुट करूंगा देखो टू तो लैम्बडा मिलेगा, यस और नो, फिर पुट करूंगा थ्री तो क्या मिलेगा, देखो जरा यहां पे टू पुट हुआ तो टू टू कैंसिल हो गया, वन पुट हुआ तो लैम्बडा बाय टू, तो लैम्बडा थ्री पुट करूंगा तो थ्री लैम्बडा बाय टू मिलेगा, फोर पुट करूंगा तो टू लैम्बडा मिलेगा। मतलब this is the position of किसके लिए, एंटी नोड के लिए। अब इनके बीच में भी अगर डिफरेंस देखोगे, अगर इनके बीच में भी अगर तुम डिफरेंस देखोगे तो दोनों के बीच में डिफरेंस देखो क्या है, that is lambda by two. तो मतलब यहां पे भी डिफरेंस क्या ही है, लैम्बडा बाय टू। बट अगर एक नोड और एक एंटी नोड में डिफरेंस देखोगे तो एक नोड और एक एंटी नोड का डिफरेंस आएगा लैम्बडा बाय फोर। बस हमारा एक नोड और एक एंटी नोड के बीच का जो डिफरेंस आएगा वो क्या आएगा, lambda by four. Okay, this is nothing but a condition for node and antinode. This is nothing but a condition of node and antinode. बात समझ में आ गई? अब इसका ही एप्लीकेशन क्या है, इसका ही एप्लीकेशन है तुम्हारा एयर कॉलम की कहानी है। क्या है, एयर कॉलम की कहानी। ऑलरेडी हम लोग ने एयर कॉलम कहीं ना कहीं पढ़ा रहेगा, बहुत ज्यादा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में ये चीजें काम आती है। ओके, अब ये कैसे नोड और एंटी नोड की कहानी कैसे स्टेशनरी वेव फॉर्म करती है वो हमको देखना है। ओके, तो दो तरह के कॉलम है हमारे पास। पहला तो open at one end, okay, मतलब एक एंड से खुला होगा और एक एंड से बंद हुआ होगा। ओके, नेक्स्ट एक हम नेक्स्ट वाला जो रहेगा वो रहेगा open at both the end. Okay, दोनों एंड से वो क्या होगा, खुला होगा। Okay, one of the important question पढ़ने जा रहे हैं हम लोग। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना, तो इस चीज को ध्यान देना, थोड़ा ध्यान से अच्छे से समझने की कोशिश करना। ओके, अब यहां पे एक चीज समझ लो खाली, एंड करेक्शन क्या होता है। ओके, एंड करेक्शन क्या होता है, तो एंड करेक्शन से पहले समझ लो कि भाई जहां पे ओपन होगा वहां पे हमेशा एंटी नोड बनेगा, ये बेसिक नियम है, एक्सपेरिमेंट है भाई ये। भाई जहां पे ओपन है वहां पे एंटी नोड बनेगा, जहां पे क्लोज्ड है वो नोड बनेगा। तो यहां पे नोड आएगा, एक एंटी नोड आएगा, फिर एक नोड आएगा, फिर एक एंटी नोड आएगा। अब यहां पे देख लो, एक नोड आएगा, एक एंटी नोड आएगा, एक नोड आएगा, एक एंटी नोड आएगा, नोड आएगा, एंटी नोड आएगा। अब ये बनाया कैसे हम लोग ने, ग्राफ यूज करके। हमारा ये जो ये वाला ग्राफ है ना, ये हो गया मेरा, देखो ये क्या होता है, ये होता है नोड, ये होता है एंटी नोड, ये होता है नोड, बराबर। तो नोड और एंटी नोड चाहिए, तो पहला नोड और एंटी नोड कहां दिख रहा है, यहां पे दिख रहा है ऐसा, तो इसको सीधा करो, यहां पे चिपका दो, तो ये ये कुछ ऐसा दिख रहा है, बराबर, ऐसा वेव बन रहा है, ये मेरा नोड बन रहा है, ये मेरा एंटी नोड बन रहा है। तो देखो पहला नोड और एंटी नोड बना दिया। अब उसके बाद नेक्स्ट वाला एंटी नोड कहां पे बनेगा, यहां पे बनेगा। तो देखो इसको ही सीधा करके यहां पे चिपका दिया, उसके नेक्स्ट वाला तो उसको चिपका दिया, ये सुनो। तो सिंपल डायग्राम है ऐसा, जितना मोड बनाना चाहो, इसको बोलते हैं first mode, second mode, okay, this is called as first mode, first mode of vibration, ये second mode of vibration, third mode of vibration, जितना बनाना चाहो बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Okay, so let us assume कि इसका जो लेंथ है वो एल है, let us assume इसका जो लेंथ है वो एल है। अब अगर इसका लेंथ एल है, अगर इसका लेंथ एल है तो लैम्बडा क्या ही बनेगा, देखो जरा यहां पे अगर हम लोग देखें, एक एंटी नोड और एक नोड है, एक एंटी नोड और एक नोड में जो डिस्टेंस होता है वो कितना ही होता है, वो होता है लैम्बडा बाय फोर का, मतलब यहां पे एल बराबर हो जाएगा लैम्बडा बाय फोर से, हाँ या ना। अब यहां पे देखो क्या बन रहा है, तो एक नोड और नोड के बीच का डिस्टेंस कितना होता है, लैम्बडा बाय टू, और यहां पे कितना है, एक एंटी नोड और नोड के बीच का डिस्टेंस है, तो क्या ही हो जाएगा, lambda by two plus lambda by four. तो क्या ही मिलेगा अगर देखने जाए तो हम लोग, ये इधर चला गया, that is two, so three lambda by four, हाँ या ना, इसको अगर सॉल्व करोगे तो थ्री लैम्बडा बाय फोर, मतलब यहां पे लेंथ का वैल्यू क्या आएगा, यहां पे वैल्यू आएगा थ्री लैम्बडा बाय फोर, हाँ या ना। अब यहां पे देखो, यहां पे कितना ही बनेगा, देखो दो नोड है, यस और नो, दो नोड के बीच में डिस्टेंस लैम्बडा बाय टू, इसके बीच में distance lambda by two, lambda by two plus lambda by two lambda, अब एक lambda plus lambda by four, तो lambda plus lambda by four, तो बेसिकली फाइव लैम्बडा बाय फोर हो जाएगा, हाँ या ना। तो क्या ही मिलेगा मेरे को, एल बराबर मिलेगा मेरे को, एल किससे बराबर मिलेगा, फाइव लैम्बडा बाय फोर, हाँ या ना, एल क्या मिलेगा, फाइव लैम्बडा बाय फोर। पक्का बात समझ आ गई एवरीवन, समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? ओके, ये यही इंपॉर्टेंट कहानी है, अगर ये समझ गया उसके बाद कुछ नहीं है, उसके बाद एकदम चिंदी, क्या ही चिंदी है। देखो जरा, मेरे को बोला है कि भाई फ्रीक्वेंसी निकालनी है, हर एक की फ्रीक्वेंसी निकालनी है। ओके, तो फ्रीक्वेंसी की कहानी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी की दो कहानी है। देखो सबसे पहला क्या होता है, अगर किसी इंस्ट्रूमेंट की अगर हम बात करें, हम लोग एयर कॉलम की बात करें, तो सबसे पहले वाले फ्रीक्वेंसी को क्या बोलते हैं, that is harmonic frequency या फिर fundamental frequency, the first frequency, okay, that air column, okay, जो पहला फ्रीक्वेंसी देगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, fundamental frequency, the basic frequency, okay, that is called harmonic frequency. अब इसको छोड़ के, पहले वाले को छोड़ के जो अपर नोट की फ्रीक्वेंसी होगी ना, that is called as overtone frequency, उसको क्या बोलते हैं, ओवरटोन फ्रीक्वेंसी, हाँ या ना। ओके, तो क्या ही होता है भाई फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला, तो फॉर फर्स्ट मोड अगर देखने जाए तो फर्स्ट मोड के लिए कहानी क्या ही मिलेगा, फर्स्ट मोड के लिए कहानी मिलेगा n is equals to v is equals to n lambda, तुम लोग ने पढ़ा है, यस और no, wave equation, that is v is equals to n lambda, where v is velocity, n is frequency and lambda is wavelength। तो यहां से n क्या मिलेगा, n मिलेगा v by lambda. But what is lambda from here? देखो जरा ये 4 इस तरफ आ जाएगा तो lambda is equals to 4 आ जाएगा। ओके, बट लैम्बडा किसके बराबर है, लैम्बडा बराबर है 4L से। तो यहां पे अगर हम लोग सब्स्टिट्यूट करेंगे तो n is equals to v by 4L आ जाएगा, हाँ या ना। तो ये पहला फ्रीक्वेंसी आया, this is called as first overtone, this is called as first overtone. ये first, not overtone, harmonic, first harmonic frequency है। ओके, पहला फंडामेंटल है ना, फंडामेंटल, तो या फिर फंडामेंटल बोलो, द फर्स्ट फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, या फिर हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी बोलो, सेम चीज है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर बात समझ में आ गया? पहले मोड की कहानी है ये, क्या है, पहले मोड की कहानी है। ऐसी दूसरे मोड की कहानी समझाऊंगा और मेरे ख्याल से समझाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, तुमको अपने आप आ जाएगा। मेरे ख्याल से तुमको अपने आप आ जाएगा, तुम लोग, तुम लोग अपने हिस्से सॉल्व करोगे। देखो तुम लोग सामने से मेरे को बताओगे। ओके, तो हम लोग नेक्स्ट किसके लिए सॉल्व करेंगे, for second mode, for second mode. अब सेकंड मोड में भी सेम फॉर्मूला लगेगा भाई, n is equals to v by lambda, हाँ या ना, n is equals to v by lambda. But यहां पे अगर हम लोग लैम्बडा देखेंगे तो लैम्बडा उसका कुछ अलग होगा, मतलब यहां पे उसकी फ्रीक्वेंसी भी कुछ अलग होगी, लेट्स से n1 और लैम्बडा लेट्स से लैम्बडा 1। तो यहां से लैम्बडा 1 अगर देखने जाओ तो लैम्बडा 1 क्या ही मिलेगा, देखो जरा यहां से लैम्बडा देखो तो 4 ऊपर चला जाएगा, 3 नीचे आ जाएगा, सो दैट इज लैम्बडा 1 बराबर हो जाएगा, देखो जरा 4 ऊपर चला जाएगा, that is 4l divide by 3, हाँ या ना। ये यहां पे पुट कर दो, देखो क्या मिलेगा, n1 is equals to v by v by 4l put कर दो, 4l बाय 3। अब ये बाय 3 ऊपर चला जाएगा ना, डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में है तो, तो यहां पे 3 आ जाएगा, यस और no. So this is nothing but your, इसको क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं first overtone and second harmonic. इसके बाद का आया ना तो ये सेकंड हार्मोनिक। ओके, और ध्यान से देखो भाई, v by four four L है क्या, v by four L is nothing but n। यहां पे v by four L दिख रहा है, वहां पे n लिख सकते हैं, तो n1 बराबर हो जाएगा 3n से, यस और नो। ओके, अब यहां पे देखो समझने वाली बात क्या है कि यहां पे ओवरटोन तो फर्स्ट आ गया, बट जो हार्मोनिक है वो सेकंड एब्सेंट है, डायरेक्टली 3n आ रहा है, मतलब यहां पे इवन हार्मोनिक एब्सेंट होते हैं, और यही क्वेश्चन आता है, इस पे ही क्वेश्चन आता है। देखो सो यहां पे 3n आ गया, मतलब क्या हो जाएगा, this is, this is first overtone and third harmonic. ये थ्री टाइम्स है ना, तो ये थर्ड हार्मोनिक डायरेक्ट मिल रहा है मेरे को, मतलब यहां पे जो इवन हार्मोनिक है ना वो एब्सेंट है। नेक्स्ट वाले में देखना, नेक्स्ट वाले में डायरेक्टली फाइव मिलेगा तुमको, डायरेक्टली फिफ्थ मिलेगा, ध्यान से देखना। तो थोड़ा सा साइड में एडजस्ट कर देते हैं फिर तुमको, चलो ओके। नेक्स्ट निकालना बताता हूं, देखो नेक्स्ट ये तुम लोग ही बताओगे, तुम लोग ही निकालोगे, ये एकदम एकदम प्यार से तुम लोग ही समझ में आएगा। देखो तुम लोग को for third mode, for third mode की कहानी है। ओके, थर्ड मोड की कहानी क्या ही मिलेगी देखो जरा। अब यहां पे फ्रीक्वेंसी चेंज हो गया, एन टू हो जाएगा, वी वैसे ही रहेगा, लैम्बडा टू हो जाएगा। But what is lambda two, यहां से देखो लैम्बडा टू क्या मिलेगा, फोर इधर आ जाएगा, फाइव नीचे आ जाएगा, तो लैम्बडा टू क्या ही है, but lambda two is equals to lambda two की कहानी क्या बैठेगी देखो जरा, लैम्बडा टू की कहानी बैठेगी that is four L by five, है ना। इसको सब्स्टिट्यूट करोगे तो एन टू क्या ही मिलेगा, एन टू मिलेगा that is five V by four L. But what is V by four L, हम लोग ने देखा है ना we by four L क्या है, that is N. तो एन टू क्या मिल गया, एन टू मिला फाइव एन, मतलब यहां पे ये सेकेंड हार्मोनिक हो गया, सॉरी सेकेंड ओवरटोन हो गया और फिफ्थ हार्मोनिक हो गया, मतलब यहां पे फोर्थ हार्मोनिक एब्सेंट है, तो थर्ड के बाद डायरेक्टली मेरे को फिफ्थ मिल रहा है, मतलब यहां पे जितने भी इवन हार्मोनिक है ना वो एब्सेंट है। ओके, खाली ऑड हार्मोनिक्स आर प्रेजेंट. तो ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं कि show that for the pipe which has open at one end has only odd harmonic, तो उसके पास खाली ऑड हार्मोनिक है, तो यहां पे हम लोग को दिख रहा है। इसके बाद वाला करेंगे तो क्या आएगा सेवन, उसके बाद वाला करेंगे तो क्या आएगा नाइन, उसके बाद इलेवन, यस और नो। तो यहां पे खाली ऑड हार्मोनिक प्रेजेंट रहेंगे, इवन का तो कुछ आ, ये रहेगा ही नहीं, ओके, वजूद रहेगा ही नहीं यहां पे। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, अब अगर तुम लोग बुक में फॉर्मूला देखोगे ना तो बुक में थोड़ा सा फॉर्मूला अलग अलग आता है। क्यों अलग आता है? क्योंकि इसके साथ है ना एंड करेक्शन भी ऐड होता है। तो एंड करेक्शन क्या होगा मैं इसके बाद बताऊंगा, उसके बाद तुम लोग इसमें आके वापस ऐड कर लेना। ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई? सो इसके बाद की कहानी क्या देखेंगे, इसके बाद की कहानी देखेंगे तुम्हारा open at both end. Okay, open at both end की बात करेंगे। अब बोथ एंड ओपन है, जहां पे ओपन रहता है वहां पे क्या बनता है, मैंने बताया है भाई, यहां पे एंटी नोड बनेगा, यहां पे एंटी नोड बनेगा, यहां पे नोड बनेगा, यस और नो। यहां पे एंटी नोड बनेगा, नोड बनेगा, फिर एंटी नोड बनेगा, फिर नोड बनेगा, फिर एंटी नोड बनेगा, हाँ है ना। यहां पे एंटी नोड बनेगा, नोड बनेगा, एंटी नोड बनेगा, नोड बनेगा, एंटी नोड बनेगा, नोड बनेगा, एंटी नोड बनेगा, हाँ है ना।
जहां जहां ओपन है एंटी नोड बनेगा। ओके, अब इसके लिए लैम्बडा देख लो, लैम्बडा एक दो नोड के बीच में जो डिस्टेंस होता है कितना होता है, लैम्बडा बाय टू का, तो यहां पे एल कितना आ जाएगा, लैम्बडा बाय टू। यहां पे देख लो भाई, एक नोड एक नोड, मतलब ये लैम्बडा बाय टू, ये lambda by two, that become lambda. तो इसके लिए एल कितना हो जाएगा, इसके लिए एल हो जाएगा लैम्बडा। इसके लिए देख लो, that is lambda by two, lambda by two, lambda by two, that become three lambda by two. तो यहां पे एल कितना हो जाएगा, थ्री लैम्बडा बाय टू। फ्रीक्वेंसी की कहानी वही रखेंगे। देखो जरा, मैं दो ही के लिए करूंगा, तीसरा तुम लोगों को करना पड़ेगा। यहां पे मात्र मैं सिर्फ दो चीज बताऊंगा, तीसरा तुमको करना है, या सुनो, तीसरा क्या करना है तुमको करना है। ओके, मैं नहीं बताऊंगा वो चीज, तो ध्यान से देखो, समझने की कोशिश करो यहां पे। तो फॉर फर्स्ट मोड होमवर्क रहेगा बाकी। फर्स्ट मोड क्या ही है तेरा, so n is equals to, okay, n is equals to क्या ही मिलेगा, that is v by lambda. But what is lambda from here, that is 2l। तो n is equals to v by 2l की कहानी मिल जाएगी, हाँ या ना, काम खत्म। This is nothing but your first frequency which is called as harmonic frequency, which is called as harmonic frequency. भाई फर्स्ट हार्मोनिक निकाला हम लोग ने, सिंपल सॉर्टेड एकदम फटाक से। ओके, दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है कोई। सेकंड के लिए क्या हो जाएगा देखो जरा, for second mode, for second mode, second mode की कहानी कैसे बनेगी देखो जरा। सेम फॉर्मूला, बस यहां पे n1 हो जाएगा क्योंकि फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, वेवलेंथ चेंज हो रहा है तो। So n1 is equal to lambda v by v by lambda one. अब यहां से लैम्बडा वन निकालने की कोशिश करो, लैम्बडा वन किसके बराबर है, एल के बराबर है, भाई एल के बराबर है, तो देयरफॉर यहां पे क्या मिलेगा, n1 is equals to v by L. This is the first overtone and second harmonic. But यहां पे देखो नीचे टू है, तो नीचे टू डालने के लिए ऊपर टू डालना पड़ेगा, हाँ या ना। तो v by two L can be written as n, तो यहां पे मेरे को एन वन क्या मिलेगा, एन वन मिलेगा मेरे को टू एन। मतलब यहां पे अगर मैं देखने जाऊं तो यहां पे मेरे इवन हार्मोनिक भी प्रेजेंट है। So this is called as your first overtone and second harmonic. This is called as first overtone and second harmonic. बात समझ आई कि नहीं समझ आई एवरीवन? पक्का यस और नो, इंपॉर्टेंट चीजें हैं। देखो नेक्स्ट थर्ड करेंगे, थर्ड में तुमको और क्लियर हो जाएगा। For third, third mode, third mode की कहानी कैसे बैठेगी देखो जरा, थर्ड मोड की कहानी कैसे बैठेगी। फॉर थर्ड मोड की अगर हम लोग बात करने जाए तो क्या ही मिलेगा, N two is equals to V by lambda two, because the lambda is changing. अब यहां से लैम्बडा क्या ही मिलेगा देखो जरा, ये टू इधर आ जाएगा, थ्री नीचे आ जाएगा, टू एल बाय थ्री। तो बट लैम्बडा कितना है वहां पे, that is lambda two is equals to two L by three. Substitute इधर क्या मिलेगा, N two is equals to two L by, sorry V by V L, V by two L by three है ना, थ्री कहां चला जाएगा ऊपर, तो और v by two L क्या ही है, v by two L मेरा देखो जरा, v by two L मेरा फर्स्ट फ्रीक्वेंसी है ना, so N two can be written as three N. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सारे हार्मोनिक प्रेजेंट है, टू एन हार्मोनिक मतलब twice of harmonic, three N harmonic मतलब थ्राइस ऑफ हार्मोनिक। तो ये क्या हो गया, ये मेरा ये सेकंड ओवरटोन हो गया, second overtone and third harmonic, कहां है ना, ओके। अब इसके अंदर सारे के सारे प्रेजेंट होंगे, मतलब ऑड भी प्रेजेंट होगा एज वेल एज इवन भी प्रेजेंट होगा। ओके, बात समझ आई? ओके, अब जैसे मैं बता रहा था कि एंड करेक्शन की कहानी कैसे आती है, देखो एंड करेक्शन की बात क्या होती है मालूम है क्या? एंड करेक्शन समझ लो। तो जो ओपन एंड होता है ना, ओपन एंड, यहां पे ओपन एंड है, तो यहां पे एंटी नोड बनना चाहिए था, ऐसा होता है, एंटी नोड बनना यहां पे चाहिए था जहां पे ओपन एंड हो रहा है। मान लो कि इसका जो पाइप का जो लेंथ है वो एल है, तो बनना यहां पे चाहिए था, बट एक्चुअली एक्सपेरिमेंटली फाउंड किया गया कि ये यहां पे नहीं बन के थोड़ा सा ऊपर बनता है। ओके, थोड़ा सा उससे ऊपर, मतलब इतना ऊपर बनता है यहां पे। एंड ये जो, ये जो डिस्टेंस है ना, that is called end correction. इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, एंड करेक्शन। यहां, यहां पे जो बन रहा है ना, ये जो पार्ट है ना, इसको ही हम लोग बोलते हैं end correction, and which is given by E is equals to point three of diameter, मतलब जो मेरा इंटरनल डायमीटर होगा पाइप का, that is E is equals to point three diameter. Okay, ये ऐसे मिलता है अगर मेरे को कैलकुलेट करना है एंड करेक्शन तो। अब यहां पे देखो दो एंटी नोड है, मतलब जो ऊपर वाला है भाई, ये ऊपर वाला भी कहां बनेगा, ऊपर बनेगा ना, मतलब यहां कहीं बनेगा, हाँ है ना, तो यहां पे एक ही होगा, एक ही होगा, तो दो ई है। तो यहां पे अगर हम लोग देखने जाए तो मेरा जो करेक्टेड लेंथ होता है वो क्या होता है, एल प्लस टू ई, मतलब जो एयर कॉलम का लेंथ होगा, length of air column, length of air column, that is L plus two E. किसके लिए? अगर दोनों एंड से ओपन है, अगर वन एंड से ओपन है तो ओपन एट वन एंड है, तो ओपन एट वन एंड में क्या ही मिलेगा, that is L plus E, क्योंकि एक ही एंड पे एंटी नोड बन रहा है ना। देखो इसमें अगर यहां पे देखें तो एक ही जगह एंटी नोड बन रहा है, तो एल प्लस ई बनेगा यहां पे। बात समझ आ रही है? ओके, तो यही चीज पे खाली ध्यान देना यहां पे कि यहां पे अगर तुम लोग ध्यान दोगे ना तो यहां पे एल प्लस ई आ जाएगा हर एक जगह, L plus E, L plus E. Okay, मैंने बताया ना मैं करेक्ट कराऊंगा बाद में। और अगर यही चीज अगर तुम लोग यहां पे देखने जाओ तो यहां पे भी वही आ जाएगा, that is L plus two E. यहां पे भी क्या आ जाएगा, that is L plus two E. क्यों टू ई कर रहे हैं ना, क्योंकि दोनों एंड से ओपन है। यहां पे भी क्या आ जाएगा, L plus टू ई, हाँ या ना? समझा? पक्का समझ में आई ये चीज? इंपॉर्टेंट है, याद रखना। दोनों में से एक डेरिवेशन का तो चांसेस बहुत ज्यादा रहता है। क्लियर? ओके, स्टेशनरी वेव का कहानी समझ में आया, एयर कॉलम समझ में आया, दोनों एयर कॉलम समझ में आया, ओपन और क्लोज का। ओके, बहुत बढ़िया। ओके, सो क्या करना है तुमको भाई, दोनों के दोनों डेरिवेशन अच्छे से प्रैक्टिस करना है, स्टेशनरी वेव के डेरिवेशन प्रैक्टिस करना है। मैंने तुमको बताया हुआ है ऑलरेडी कि इक्वेशन बहुत ज्यादा है, इस डेरिवेशन बहुत ज्यादा है इस चैप्टर में, तो तुम लोग जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही तुमको समझ में आएगा। प्रैक्टिस नहीं करोगे, पढ़ाई नहीं करोगे तो आगे जाके कंफ्यूज हो जाओगे, तो ये चीज पे थोड़ा सा गौर करना। ओके, चलो, सो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसका बचा हुआ टॉपिक लेके आएंगे, जैसे स्ट्रिंग का भी वाइब्रेशन मोड है, सोनोमीटर की कहानी है और बीट्स की कहानी है। ओके, क्लियर बात समझ आ रहा है? तो वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। ओके, चलो, सो वीडियो यहां तक देख लिया है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके, और तुमको पता है ऑलरेडी jrtutorials का जो ऑफिशियल ऐप है वो लॉन्च हो चुका है, तो जाओ फटाफट ऐप को लॉन्च जो हुआ है उसको डाउनलोड करो, ओके, लॉग इन करो, रेटिंग दो। ओके, उस पर बहुत ज्यादा कंटेंट आने वाला है। देखा मेरा हाथ से गिर गया ना, ओके, बहुत ऐसा बार बार होता है, मेरे हाथ से पेन बार बार गिर जाता है। ओके, चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.